So in the last class अगर आप लोगों को याद हो तो हम लोगों ने लास्ट क्लास में केस वन किया था, राइट? केस वन था उसके अंदर कि जब हम लोग एक डबल बॉन्ड के साथ कॉन्जुगेशन में एक प्लस चार्ज हो, राइट? मैंने वहां तक बात कर ली थी। ओके परफेक्ट, मेरी आवाज आ रही है, बहुत बढ़िया। तो कंजुगेशन में अगर प्लस चार्ज हो डबल बॉन्ड के साथ तो कैसे कॉन्जुगेशन के थ्रू रेजोनेंस को डीलोकलाइज करना है, ये सारी बातें हमने लास्ट क्लास लास्ट क्लास में ये बात हमने किया था। केस नंबर वन था वो, राइट? और मैंने कुछ क्वेश्चन आपको दिया भी था होमवर्क के लिए, आप लोगों ने किया भी होगा। बहुत ही आसान तरीका था करने का, बहुत ही सिंपल था। अब केस टू पे आते हैं। केस टू कहता है, तो लिखेंगे बेटा case two, basically conjugation number, conjugation case one हमने देख लिया है, जिसमें हमने देखा कैसे करके हम कॉन्जुगेट को प्लस चार्ज के साथ, या प्लस चार्ज बोलो या मैंने बोला था प्लस चार्ज बोलना इतना सही नहीं है because हमेशा वो वैलिड नहीं होता। इस कारण से मोस्टली हमें क्या यूज करना चाहिए, हमें यूज करना चाहिए double bond with conjugation with vacant orbital, जो हमने लास्ट क्लास में आपको एक्सप्लेन भी किया था और बहुत ही प्यार से मैंने पूरा स्ट्रक्चर ड्रॉ किया था, काफी ह्यूज स्ट्रक्चर बन गया था पूरे बोर्ड के अंदर था, राइट। अब हम उससे आगे बढ़ेंगे और हम लोग केस टू की आज बात करेंगे। केस टू में क्या होता है, तो केस टू में हम यहाँ बात करेंगे कि अगर मान लो कोई डबल बॉन्ड है जो सिंगल बॉन्ड से सेपरेटेड है और सिंगल बॉन्ड और जो सामने एक ऑर्बिटल है उसके पास लोन पेयर है, राइट। ये वाला हो गया तुम्हारा केस टू। अब इस केस टू का कंडीशन आपको जहां भी दिखेगा तो समझ जाना कि यहाँ पे रेजोनेंस होने वाला है। अगेन I would say कि जो ये लोन पेयर होगा हंड्रेड परसेंट ये तुम्हारे प्योर एटॉमिक ऑर्बिटल में होना चाहिए। अगर ये प्योर एटॉमिक ऑर्बिटल में नहीं है तो फिर आप इसमें कॉन्जुगेशन इमेजिन नहीं कर सकते। तो प्योर एटॉमिक ऑर्बिटल में होना जरूरी है। अब ये प्योर एटॉमिक ऑर्बिटल कोई सा भी हो सकता है, पी भी हो सकता है, डी भी हो सकता है, but most of the cases में पी में ही आएगा, जस्ट because हमें पता है कि पी के अंदर ही जनरली हम डील करेंगे ऑक्सीजन, क्लोरीन, फ्लोरीन, ये सब होंगे, तो ऑब्वियसली बात है मोस्ट ऑफ द केसेस के अंदर पी ही आने वाला है। तो इसलिए हमने यहाँ पर पी ऐसा ही दिखाया, ऑल्दो हम चाहे तो डी भी दिखा सकते हैं। अब यहाँ पर कैसे होगा, ये क्या होगा, तो समझेंगे ध्यान से। अब मैं यहाँ पे सारे डायग्राम्स ड्रॉ करने वाला नहीं हूँ क्योंकि डायग्राम ड्रॉ करने में बहुत टाइम लग जाता है। टू द पॉइंट आते हैं, काम स्टार्ट करते हैं इसके ऊपर। जैसे फॉर एग्जाम्पल, अब कहीं कहीं पे आपको यही चीज डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड और अगर सपोज कहीं निगेटिव चार्ज लिखा है तो ये तुमको रेजोनेंस कंडीशन हो ये जरूरी नहीं है, ध्यान रखना इस चीज का बेटा। अगर कहीं पर double bond, single bond, negative charge है तो रेजोनेंस कंडीशन हो जरूरी नहीं है। क्यों? क्योंकि देख के लग रहा है इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है तो नेगेटिव चार्ज हो सकता है, ऐसा जरूरी नहीं है। Let suppose हमने यहाँ पे अगर इस लोन पेयर पे, जो यहाँ पे लोन पेयर अगर वो नाइट्रोजन रहा या ऑक्सीजन रहा, तो आपको पता है in case of nitrogen and oxygen, even though आपका लोन पेयर अगर even though there is no negative charge but it is possible to have lone pair, और अगर वहां पे लोन पेयर है तो they can go for what, resonance. तो वैसे केस में आप यहाँ पर अगर कभी भी double bond single bond negative charge देख रहे हो तो ये कार्बन का केस हो सकता है, बिकॉज कार्बन के अंदर आपको पता होगा कि जब कभी भी निगेटिव चार्ज आता है तो एक इलेक्ट्रॉन पेयर एक्स्ट्रा हो जाता है जो आपके रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर सकता है। आपको याद होगा कार्बेनाइन का केस था, राइट, कार्बेनाइन का केस था। चूंकि हम रेजोनेंस पढ़ रहे हैं ऑर्गेनिक chemistry के अंदर, इसलिए मोस्टली केसेस कार्बन के ही डिराइव होते हैं। तो लोग क्या करते हैं, double bond single bond minus charge को भी कॉन्जुगेशन बताते हैं, लेकिन हमेशा याद रखना वो कार्बन के केस में, अदरवाइज हमेशा ये सही और जरूरी नहीं है। सही हमेशा क्या होगा, डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड और लोन पेयर होना चाहिए। चलो ठीक है, अब इसमें होगा कैसे रेजोनेंस ये समझते हैं। तो रेजोनेंस कैसे होगा, तो मान लो हमने बोला C double bond C single bond C और यहां पर मैंने एक लोन पेयर दे दिया और एक नेगेटिव चार्ज आपको दिख गया, राइट। अब क्या होगा कि आपको पता ही है कि जब कभी भी नेगेटिव चार्ज आता है तो वैसे केस में कोई भी चार्ज अगर आता है तो स्टेबिलिटी जो होती है वो मॉलिक्यूल की घट जाती है, और जब मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी घट जाती है तो वैसे केस में आपको पता ही है अगर मॉलिक्यूल के पास पॉसिबिलिटी होगी इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करने की, इलेक्ट्रॉन को एक स्तर से दूसरे स्तर तक डालने की, तो वैसे केस में वो क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉन को यहां से वहां ट्रांजिट करवाएगा, राइट। मतलब अपने इलेक्ट्रॉन को डिलोकलाइज करेगा ताकि ये नेगेटिव चार्ज बस एक के ऊपर ना हो, दोनों के ऊपर आए। मतलब क्या, ये कर्ज जो है ये बस एक एटम का ना हो, ये दोनों एटम का हो तब ज्यादा बेटर है। तो वैसे केस में हमने क्या करा, हमने ये वाला इलेक्ट्रॉन जो प्योर एटॉमिक ऑर्बिटल में था इसको उठा के यहां से यहां कर दिया, राइट। जैसे मैं यहां से यहां करूंगा इस कार्बन की हालत खराब हो जाएगी। क्यों खराब हो जाएगी सर? क्योंकि यहाँ पे CH2 है, यहाँ पे CH है और यहाँ भी CH2 है, राइट। अब अगर आप देखोगे तो इस कार्बन पे अगर हम डबल बॉन्ड लगा देंगे, अगर ये वाला लोन पेयर अगर पाई बॉन्ड में कन्वर्ट हो गया तो इस कार्बन की वैलेंसी पांच हो जाएगी और पांच वैलेंसी के साथ कोई कार्बन सस्टेन नहीं कर सकता। तो वैसे केस में हम क्या करेंगे, तो हम इस कार्बन को फोर वैलेंसी मेंटेन करने के लिए ही इसको यहां से यहां शिफ्ट कर देंगे। मतलब क्या हुआ, मतलब इस कार्बन का कोई लॉस नहीं हुआ, इस कार्बन से चार्ज नीचे आके पाई बॉन्ड में कन्वर्ट हो गया और ये पाई बॉन्ड जो है ये लोन पेयर में कन्वर्ट हो गया लास्ट वाले कार्बन के ऊपर। मतलब इस स्टेज पे जो मैंने पहले स्टेप में किया है उसमें मैंने लोन पेयर, लोन पेयर को जो है ना, मतलब यहाँ पर पाई बॉन्ड को जो हमने लोन पेयर में कन्वर्ट किया है, इस जगह पे हमने पाई बॉन्ड को लोन पेयर में कन्वर्ट किया है और इस जगह पे मैंने लोन पेयर को पाई बॉन्ड में कन्वर्ट किया है। यही हम लोग कर रहे हैं। इस केस में हम लोग लोन पेयर को पाई बॉन्ड में कन्वर्ट कर रहे हैं और इस केस में हम पाई बॉन्ड को लोन पेयर में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो जैसे हम ऐसा करेंगे तो हमारे पास क्या होगा, तो हमारे पास H2 और C और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन और माइनस चार्ज आ जाएगा, सिग्मा बॉन्ड रह जाएगा, कार्बन यहाँ पे डबल बॉन्ड हो जाएगा और फिर आ जाएगा CH2। इस कार्बन पे प्लस चार्ज नहीं होगा, बिकॉज प्लस चार्ज तब होगा ना जबकि इसके इलेक्ट्रॉन जो एडिशनल इलेक्ट्रॉन थे वो इसने दिया है, राइट। इसके ऊपर प्लस चार्ज नहीं होगा, एडिशनल इलेक्ट्रॉन इसने पाई बॉन्ड में शिफ्ट कर दिया, इस कारण से कोई प्लस चार्ज नहीं आएगा। अगर, क्योंकि देखो इलेक्ट्रॉन का अगर मैं बोलूं इस कंडीशन के रिस्पेक्ट में, इस कंडीशन पे इस कार्बन का इलेक्ट्रॉन लॉस तो हुआ है, loss in the sense pi bond में कन्वर्ट हो गया है, लेकिन प्लस चार्ज जो आना चाहिए वो माइनस चार्ज से नलिफाई होकर नेट न्यूट्रल रह जाएगा और इस कार्बन पे माइनस चार्ज डेवलप हो जाएगा, बिकॉज इस कार्बन पे एक इलेक्ट्रॉन एडिशनल इस कार्बन वाला इस कार्बन पे आ चुका है, जिस कारण से नेट मुझे यहाँ पर नेगेटिव दिखेगा। अब उसके बाद आगे क्या होगा सर? तो आगे कुछ नहीं होगा, हो गया हमारा रेजोनेंस खत्म, हमने दो स्ट्रक्चर बना दिए, यही रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन गए दो, राइट। अब सुनना ध्यान से बेटा, अगर मैं इन दोनों को एक साथ कोलैबोरेट कर दूं तो कोलैबोरेट करने के बाद हम समझ सकते हैं यहाँ पर हमारे पास फॉर श्योर एक रेजोनेंस हाइब्रिड बनेगा, राइट। तो ये दोनों कहलाते हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। लेट सपोज मैंने बोला इसका नाम ए है और इसका नाम बी है, तो ये दोनों कहलाते हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। और अगर मैं इन दोनों को कोलैबोरेट कर दूं तो यहाँ पे ड्रॉ होता है रेजोनेंस हाइब्रिड। और मैंने आपको बताया था कि resonance, resonating structure do not represent the property of molecule. Resonating structure property of molecule को रिप्रेजेंट नहीं करता। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बस एक इंडिविजुअल स्ट्रक्चर है जिससे हम प्रॉपर्टी के आ, कुछ पर्टिकुलर मॉलिक्यूल के सारे केमिकल प्रॉपर्टीज को एक्सप्लेन भी नहीं कर सकते, या इनफैक्ट कोई भी प्रॉपर्टी ऐसे एक्सप्लेन नहीं हो सकता। बस ये समझ सकते हैं कि इन दोनों के कंट्रीब्यूशन से जो नेट स्ट्रक्चर बनेगा that is known as resonance hybrid. और मैं यहाँ पर अब रेजोनेंस हाइब्रिड बनाने की तैयारी कर रहा हूं, तो C single bond C H single bond C H two. और अगर आप देखोगे तो सारे पोजीशन पे पाई बॉन्ड आया है, यहां भी आया है, यहां भी आया है, पहले कंडीशन पे यहां आया है और दूसरे स्ट्रक्चर में यहां आया है। तो मैं बोलूंगा थ्रू आउट पाई बॉन्ड हो रहा है, तो मैं पाई बॉन्ड थ्रू आउट बना दूंगा, मतलब यहां भी पाई बॉन्ड और यहां भी pi bond, partial pi bond बोलते हैं इसको हम लोग, और नेट चार्ज जो है इसके ऊपर वो माइनस हो जाएगा। अब ये दोनों स्ट्रक्चर इक्विवेलेंट स्ट्रक्चर हैं, इस बात का ध्यान रखना, बिकॉज जैसा स्ट्रक्चर ये है वैसा ही स्ट्रक्चर ये है, इसीलिए इक्वल पाई बॉन्ड दोनों पे आएंगे। अगर दोनों स्ट्रक्चर सेम होते हैं तो इक्वल पाई बॉन्ड का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, मतलब एक पाई बॉन्ड आधा यहां होगा तो आधा यहां होगा, इसलिए मैंने आधा आधा बनाया है, तो पार्शियल बॉन्ड बन गए। और चूंकि नेट चार्ज निगेटिव है तो मैंने इसके ऊपर निगेटिव डाल दिया, जो थ्रू आउट मॉलिक्यूल पे अपन देख रहे हैं। या अपन चाहें तो माइनस हाफ माइनस हाफ भी यहां लिख सकते हैं, बट उससे बेटर है आप ऐसा लिख लो कि ऊपर में माइनस वन हो गया। क्या ये सबको क्लियर है? क्या ये सबको क्लियर है? और this is called as your resonance hybrid, this is called resonance hybrid. अब नेक्स्ट केस नंबर थ्री, मैं अभी केस एक्सप्लेन करता जा रहा हूं, क्वेश्चन ज्यादा इसमें नहीं करा रहा, लास्ट में बहुत सारे क्वेश्चन करा दूंगा। केस थ्री क्या है? तो केस थ्री है double bond in conjugation with double bond. This is your case three. Case three है double bond in conjugation with double bond. Double bond conjugation में डबल बॉन्ड के साथ होगा तो ऑब्वियसली बात है ये वाला पाई भी अनहाइब्रिड में होगा, ये वाला पाई भी अनहाइब्रिड में होगा, और फिर इलेक्ट्रॉन का ऑब्वियसली यहाँ पर डिलोकलाइजेशन हो जाएगा, और डिलोकलाइजेशन हो गया कैसे क्या होगा वो समझ लेते हैं। तो carbon double bond carbon single bond carbon double bond carbon, ठीक है।
अब यहाँ पे अगर अपन देखें तो ये वाला बॉन्ड यहाँ से यहाँ शिफ्ट होगा और ये वाला इलेक्ट्रॉन इसके ऊपर चला जाएगा। मतलब क्या हुआ, मतलब ऐसा हुआ इन नेट सेंस कि इसका ये इलेक्ट्रॉन, इसका ये इलेक्ट्रॉन और इसका ये इलेक्ट्रॉन, देखो तो इसका ये इलेक्ट्रॉन उठ के इसको मिला, इस वाले कार्बन को, इसका ये इलेक्ट्रॉन इसी के पास है, लेकिन इसका जो ये इलेक्ट्रॉन था वो उठ के इस पे चला गया और इसका ये इलेक्ट्रॉन इसी के पास है। मतलब क्या कि नेट सेंस में अगर मैं इसको फर्दर ड्रॉ करूं तो मुझे कुछ ऐसा मिलेगा, C C single bond C single bond C single, अभी तो सारे ड्रॉ कर लेता हूं, बीच में एक डबल बॉन्ड आ जाएगा और यहां पे आपको एक माइनस चार्ज दिखेगा और यहां पे आपको एक प्लस चार्ज दिखेगा। This is your resonating structure, right. ये दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, ऐसा मत बोलना कि ये मॉलिक्यूल है ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, नहीं, ये दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, they both are resonating structure. अब अगर यहां पर कोई बोलेगा क्या ये दोनों रेजोनेंस हाइब्रिड में से कोई है, तो आंसर है नहीं, इनमें से कोई रेजोनेंस हाइब्रिड नहीं है। सर इसका स्ट्रक्चर कैसे बनाओ, थोड़ा समझाओ कैसे होता है ये। तो बेटा मैंने आपको ये सब बना के पहले ही कल ही समझा दिया है कैसे मॉलिक्यूलर डायग्राम को हम लोग ऑर्बिटल डायग्राम में बनाएंगे। तो मैंने इसमें ऐसा किया, देखो ऐसा करेंगे, ये वाला ऐसा है, ऐसा है, फिर उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर एक पाई बॉन्ड यहाँ पे दिख रहा है, एक पाई बॉन्ड यहाँ दिख रहा है। तो क्या हो रहा है समझना ध्यान से, क्या हो रहा है देखना, क्या हो रहा है कि ये वाला जो पाई बॉन्ड है, ये वाला पाई बॉन्ड ये उठ के यहां से यहां आ जाता है, ये वाला, और ये जो इलेक्ट्रॉन है ये उठ के इसके अंदर चला जाता है। तो समझना, जब ये वाला पाई बॉन्ड उठ के यहां से यहां आया, देखो ध्यान से, ये वाला पाई बॉन्ड उठ के यहां से यहां आएगा और ये जो इलेक्ट्रॉन है ये उठ के यहां से यहां चला जाएगा। तो वैसे केस में ये इलेक्ट्रॉन इसका उठ के यहां से यहां चला गया तो इसके पास दो इलेक्ट्रॉन हो जाएगा और आप इसी को बोलते हो कि यहां पर लोन पेयर आ गया, राइट। तो यहां पर एक लोन पेयर आ गया और चूंकि इस वाले कार्बन का इलेक्ट्रॉन का लॉस हुआ है तो इसके ऊपर एक प्लस चार्ज आ जाएगा, और इस वाले कार्बन का ये इलेक्ट्रॉन लॉस नहीं हुआ है, क्यों? क्योंकि अगर आप देखोगे तो इसका क्या लॉस हुआ, इसका कोई लॉस नहीं हुआ, पहले यहां था अब उठ के यहां से यहां आ गया, यही तो हुआ है, इसका कोई लॉस नहीं हुआ। ये वाला इलेक्ट्रॉन अपनी जगह पर ही बना हुआ है, ये वाला इलेक्ट्रॉन बेचारा लॉस हो गया, किसको मिला ये इलेक्ट्रॉन, तो ये इलेक्ट्रॉन उठ के यहां से यहां चला गया और यहां से यहां गया, फिर ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ के यहां से यहां चला गया। मतलब ऐसा हुआ कि अल्टीमेटली लास्ट वाले कार्बन को एक इलेक्ट्रॉन का गेन हो गया, एक तो खुद का था अपना, इसका एक इलेक्ट्रॉन का गेन हो गया। तो अगर आप देखोगे स्ट्रक्चर में तो कैसे बनेगा, तो ऑब्वियस सी बात है ये उठ के यहां से यहां आ गया और ये इलेक्ट्रॉन उठ के यहां से यहां चला गया। तो वैसे केस में अगर मैं इसका ऑर्बिटल डायग्राम बनाऊं तो कुछ ऐसा दिखेगा, कुछ ऐसा दिखेगा कि इसके जो ये ऑर्बिटल है इसमें आपको लोन पेयर दिख गया और एक निगेटिव चार्ज आ गया, और इसका ऑर्बिटल तुम्हारा खाली हो गया और इनके ऑर्बिटल में आपस में पाई बॉन्ड बन गए। इनके ऑर्बिटल के बीच आपस में क्या बन गया, पाई बॉन्ड बन गया। तो ये तुम्हारा पाई बॉन्ड बन गया, इस तरह से हुआ है। तो इस कारण से इसके ऊपर नेट क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया। मैं इसको, ये थोड़ा कट रहा होगा इससे, मैं इसको अंदर ले आता हूँ इसके, कि मतलब ये इलेक्ट्रॉन उठ के यहाँ से उठा और ये इलेक्ट्रॉन उठ के इसके पास आया, ये इलेक्ट्रॉन उठ के इसके पास चला गया और यहाँ पर बीच में बन गया पाई बॉन्ड। तो ये कुछ इस तरह से दिख रहा है, इस कारण से इसका ऑर्बिटल खाली हो गया और इसके ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन आ गया, ये लोन पेयर दिख रहा है इसलिए इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ गया, एडिशनल इलेक्ट्रॉन आ गया। ये सबको समझ में आया क्या? ये सबको समझ में आया क्या? जल्दी बताओ। तो double bond, single bond, double bond, that is your case number three. क्या है सबको क्लियर है? केस नंबर फोर पे, केस नंबर फोर क्या होता है देखना। केस फोर, केस फोर में अगर डबल बॉन्ड सेपरेटेड हो विथ फ्री रेडिकल, इसका नाम है फ्री रेडिकल, फ्री रेडिकल जो हमने ऑलरेडी कर रखा है। जैसे for example carbon double bond carbon single bond carbon और इसके पास एक रेडिकल। अगर मैं इसको ऑर्बिटल डायग्राम में दिखाऊं तो ये कुछ ऐसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। यहां पर ये दोनों मिलके पाई बनाएंगे और इसके एक पैरेलल ऑर्बिटल में सिंगल इलेक्ट्रॉन खाली है और ये पैरेलल ऑर्बिटल जो है ऑब्वियसली अनहाइब्रिड ऑर्बिटल है। अगर ये अनहाइब्रिड ऑर्बिटल नहीं होगा तो आप बोलोगे यहाँ पे रेजोनेंस पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अनहाइब्रिड ऑर्बिटल में रेजोनेंस नहीं होता है। आई मीन हाइब्रिड ऑर्बिटल में रेजोनेंस नहीं होता है, मतलब हाइब्रिड ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। तो वैसे केस में ये दोनों आपस में पहले पाई बॉन्ड बना के रखे थे आराम से, कोई दिक्कत नहीं था। अब क्या हुआ, तो इस बेचारे ने इसके साथ बात करी और इसको कहा देखो हमारा एसोसिएशन टूटने वाला है। क्यों? क्योंकि हमारे साथ एक जो हमारे फैमिली मेंबर है वो बेचारा गरीब है, देखो इसकी हालत तुम देखो। तो क्या करते हैं, एक काम करते हैं, कभी इसके साथ पाई बनाता हूं, कभी तुम्हारे साथ पाई बनाता हूं, ताकि इसका भी लॉस थोड़ा कम हो जाए और तुम्हारा भी लॉस बहुत ना रहे। आई मीन दोनों को इक्वल मिलना चाहिए ना, यही तो रेजोनेंस का पर्पस है, इसी तरह से स्टेबिलिटी आती है। Why we say resonance stabilizes, why? Because resonance के कारण से जो डिफिशियंसी होती है इलेक्ट्रॉन की कहीं पर या एक्सेस होता है इलेक्ट्रॉन कहीं पर, वो सब चीजें क्या होती हैं, थोड़ी डिस्ट्रीब्यूट हो जाती हैं, डिस्पर्स हो जाती हैं, जिस कारण से स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। तो अगर मैं यहाँ पे बोलता हूं कि भैया ये जो इलेक्ट्रॉन था, अब ये इलेक्ट्रॉन इसके साथ बॉन्ड ब्रेक करके इसके साथ बॉन्ड बनाने निकल गया और ये दोनों आपस में बॉन्ड बना लेंगे, और जैसे ही आपस में बॉन्ड बनाएंगे तो आपको क्या दिखेगा कि भैया ये बेचारा अब लोनली प्लेनेट में चला गया, अकेला बेचारा बैठा हुआ है, और ये दोनों आपस में क्या कर रहे हैं, पाई बॉन्ड बना रहे हैं। तो इस तरह से मैं इसको ऐसे बना सकता था कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन उठा के यहाँ डालूँगा, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ आएगा और इस तरह से मेरे पास यहाँ पे C single bond C double bond C, और चूँकि ये इलेक्ट्रॉन बेचारा बिना बॉन्ड के बैठा हुआ है, ये इलेक्ट्रॉन बिना बॉन्ड के बैठा हुआ है, तो this looks like, I mean this will be a radical. तो ये इसका ऑर्बिटल डायग्राम हो गया और ये इसका लाइन डायग्राम देख लो भैया, बॉन्ड डायग्राम सबको क्लियर है। ऑर्बिटल डायग्राम का मतलब यहाँ पे एमओटी नहीं ड्रॉ कर रहा मैं, ये molecular orbital डायग्राम नहीं बना रहा मैं, एटॉमिक ऑर्बिटल के हिसाब से समझा रहा हूँ। चलिए ठीक है, ये था केस नंबर फोर। अब आते हैं हम लोग केस नंबर फाइव पे। सबने पीछे कॉपी तो कर लिया था ना बेटा? अगर कॉपी नहीं किया तो प्लीज कॉपी करो सारे केसेस। अगर कॉपी नहीं किया है तो प्लीज कॉपी कंप्लीट करें। केस फाइव क्या है? केस फाइव है कि किसी के ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन है, सिंगल बॉन्ड से सेपरेटेड है, और किसी के ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन नहीं है। ये है तुम्हारा case five. This is your fulfilled orbital. मतलब ये कुछ ऐसा है, एकदम सिंपल सा है ये, मतलब ऐसा कहीं दिख जाए कि कार्बन नेगेटिव चार्ज दिख गया, जरूरी नहीं है कार्बन हो, कहीं कुछ भी हो सकता है जहां पे लोन पेयर आपको दिख रहा है, ये नेगेटिव चार्ज है। कार्बन का अगर लोन पेयर है तो नेगेटिव चार्ज होगा। और लेट सपोज यहाँ पर एक प्लस चार्ज दिख गया, तो फिर ये वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ आ जाएगा और अल्टीमेटली जो आपके पास बनेगा वो सी डबल बॉन्ड सी बन जाएगा, राइट। ये इस तरह से हो गया, ठीक है। ये बेसिकली लोग बोलते हैं मिडिल स्टेप है, बट मिडिल स्टेप तो है, लेकिन this is also kind of resonance only, because आप यहाँ पे कर क्या रहे हो, आप यहाँ पे लोन पेयर को पाई बॉन्ड में कन्वर्ट कर रहे हो, राइट। आप यहाँ पे लोन पेयर को पाई बॉन्ड में कन्वर्ट कर रहे हो। तो ये केस नंबर फाइव हो गया। ऐसे ही केस नंबर सिक्स क्या होगा, तो केस नंबर सिक्स होगा कि अगर मान लो कोई ए है और दूसरा कोई बी है, लेट सपोज ए के पास इलेक्ट्रॉन है और बी का वेकेंट ऑर्बिटल डी वाला खाली है, देखो बी का वेकेंट ऑर्बिटल डी वाला खाली है, तो यहां पर भी रेजोनेंस हो सकता है। ध्यान रखना इस चीज का बेटा कि अगर ए के ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन हो और बी का वेकेंट ऑर्बिटल खाली हो तो वैसे केस में, आई मीन डी का, बी का वेकेंट डी ऑर्बिटल हो तो वैसे केस में रेजोनेंस हो जाएगा। मतलब समथिंग लाइक दिस ओनली, बस इसको केस अलग से बना दिया बिकॉज बच्चों को बाद में लगता है ऐसा ये वाला रेजोनेंस करेगा कि नहीं करेगा, तो करेगा, जरूरी नहीं है कि पीपी ही हो, डी भी हो सकता है खाली। जैसे फॉर एग्जाम्पल ए की जगह पे कौन हो सकता है, तो ए की जगह पे तुम्हारे कोई भी हो सकते हैं जिसके पास लोन पेयर हो, और बी की जगह पे कौन हो सकता है, कोई भी हो सकता है जिसके पास वेकेंट डी ऑर्बिटल है। और वेकेंट डी ऑर्बिटल किसके पास होता है, फॉस्फोरस हो गया, सल्फर हो गया, है ना, बहुत ही फेमस है फॉस्फोरस, सल्फर, ये सब बहुत ही फेमस है। जैसे बी क्या हो सकता है, तो फॉस्फोरस हो सकता है, सल्फर हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है, क्लोरीन हो सकता है, ये सब हो सकते हैं। जिसके पास ये वेकेंट ऑर्बिटल है वो सब हो सकता है। और ए क्या हो सकता है, ए तो ऑब्वियसली दुनिया में कोई चीज के पास लोन पेयर है, जैसे कार्बन नेगेटिव चार्ज हो गया, वो भी क्या है, लोन पेयर है। तो अगर लोन पेयर दिख गया तो मतलब वहां पर रेजोनेंस हो जाएगा।
आ, सर फिफ्थ का कोई और एग्जांपल होगा? आ, फिफ्थ का बहुत सारे इसी के अंदर देखो, यही स्टेप्स में भी कहीं ना कहीं इन्वॉल्व हो सकता है। अदरवाइज ये क्या है ना, ये इसको इंटरमीडिएट स्टेप की तरह लेते हैं लोग, इसको लोग इंटरमीडिएट स्टेप की तरह लेते हैं, लेकिन इंटरमीडिएट की तरह लें जरूरी नहीं है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि सीधा यहीं से रेजोनेंस स्टार्ट होती है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं तुमको एग्जांपल देता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल नाइट्रोजन है, अब नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है और तुम्हारे पास बोरोन है, तो बोरोन के पास वैकेंट पी ऑर्बिटल है, तो क्या होगा, नाइट्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन दे देगा। तो वैसे केस में जो स्ट्रक्चर बनेगा अगला वो कैसा बनेगा, तो नाइट्रोजन पे प्लस आ जाएगा, डबल बॉन्ड आएगा और बोरोन पे माइनस चार्ज आ जाएगा। बोरोन की बाकी वैलेंसी फुलफिल्ड है, मतलब यहाँ पर लेट सपोज H2 लगा दिया मैं और यहाँ पे लेट सपोज H2 लगा दिया मैं, तो यहाँ पर भी H2 है और यहाँ पर भी H2 है, ऐसा नहीं H2 नहीं है, लेकिन एक मिनट रुक जाओ, दिख नहीं रहा आपको। एग्जाम्पल बोला था आपने तो मैं एग्जाम्पल इसका दे रहा हूं, ऊपर लिख देता हूं, ऊपर लिख देता हूं इसका एग्जाम्पल। जैसे नाइट्रोजन है, इसके पास H2 लगा हुआ है और इसके पास लोन पेयर है, और बोरोन है, इसके पास वेकेंट पी ऑर्बिटल है, तो क्या करेगा अपना नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन दे देगा, यहाँ पे BH2 लगा हुआ है, तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा H2N double bond BH2, और यहाँ पे आ जाएगा प्लस चार्ज और यहाँ पे आ जाएगा minus charge. This is resonance. ठीक है अर्नव, क्लियर है बेटा? अब जैसे मान लेते हैं फॉर एग्जांपल मेरे पास ये है कार्बन है, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज माइनस एच टू और यहाँ पे लगा हुआ है सी एल। अब कोई बोलता है क्या बताओ यहाँ पे रेजोनेंस होगा, तो आंसर है हाँ पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि क्लोरीन का वेकेंट ऑर्बिटल तो मुझे पी में नहीं दिख रहा बिकॉज इसका ऑक्टेट कंप्लीट है, but chlorine can have vacant d orbital, right? तो ये क्या करेगा, इसके वेकेंट ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन दे देगा, और जैसे इलेक्ट्रॉन देगा तो सी एच टू तो आपका न्यूट्रल हो जाएगा, बट क्लोरीन पे माइनस चार्ज आ जाएगा। और यहाँ जो ये पाई बॉन्ड बनेगा, this pi bond will be a P pi D pi pi bond. यहाँ पर पी ऑर्बिटल यूज हुआ है कार्ब, कार्बन का और डी ऑर्बिटल यूज हुआ है क्लोरीन का, तो अपन क्या बोलेंगे, ये पी पाई डी पाई, ये पी पाई डी पाई पाई बॉन्ड हो गया। तो ये एग्जाम्पल किसका हो गया, ये एग्जाम्पल नंबर सेवन हो गया, सिक्स हो गया, ये एग्जाम्पल नंबर सिक्स का एग्जाम्पल हो गया, ठीक है, केस नंबर सिक्स का एग्जाम्पल हो गया। अब हम लोग कुछ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो लिखो heading, draw the resonating structure of following. एक बार हाथ साफ कर लेते हैं, तब हम लोग आएंगे एप्लीकेशन पार्ट केस पे। Draw the resonating structure खुद से बनाना है, ठीक है, खुद से बनाना है, इसमें ये नहीं कोताही नहीं, कोई चोरी नहीं, ठीक है। अगर खुद से नहीं बनाओगे तो मैं कितना भी बोर्ड पे बना दूं कुछ फर्क नहीं पड़ेगा उससे, मैं कितना भी बोर्ड पे बना दूं कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपको हमेशा स्ट्रगल ही फील होगा इसके अंदर। खुद से ट्राई कीजिए, इसको ट्राई कीजिए सब लोग, और एकदम ईमानदारी से करना है ट्राई, कोई चीटिंग नहीं, खुद से ट्राई करेंगे, सारे स्ट्रक्चर खुद से ड्रॉ करेंगे, कि स्टेप ड्रॉ करेंगे, कहाँ से क्या होना चाहिए, लॉजिकल सोचते हुए बढ़ेंगे आगे, ठीक है, लॉजिकली सोचते हुए आगे बढ़ेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन जो है आपके पास यहाँ पे, उसमें बहुत ही सिंपल है, आप लोग सबने ट्राई किया ही होगा, I know. तो इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले तो अपन जो दिख रहा है मुझे यहाँ पे वही दिख रहा है कि इसके पास यहाँ पर है लोन पेयर और यहाँ है सिंगल बॉन्ड, यहाँ है डबल बॉन्ड, राइट। तो मैं क्या करूंगा, तो मैं अब ऑब्वियसली सर क्या हो सकता है, यहाँ से यहाँ, इसको यहाँ से यहाँ भेज दें, एक ही बात है, आप यहाँ से ऐसे जाओ कि यहाँ से ऐसे जाओ, बात एक ही है। तो मतलब ये यहाँ से यहाँ आएगा और ये यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, यही तो होगा। मैं सारे स्ट्रक्चर वन टू वन बना दूंगा, तो मैं सारे स्ट्रक्चर बना देता हूँ। तो अगर मैं यहाँ पर ये स्ट्रक्चर जो यहाँ बनाया है मैं उसको मैं अगर यहाँ बना के दिखाऊं, या फिर आप बताओ कौन सा स्ट्रक्चर आपसे नहीं बना है, एक दो मैं बनाता हूँ, उसके बाद फिर जो आपसे नहीं बना होगा वो मैं टैकल कर लूंगा यहाँ पर। ये ऐसा हो गया। अब मेरे पास चॉइस क्या है कि मेरे को ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉन का पहले देखना है कि यार रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर वाला कंडीशन बन रहा है कि नहीं। तो रेजोनेंस कंडीशन तो बन रहा है, कैसे बन रहा है, तो ये यहाँ से यहाँ चला जाए, यहाँ से यहाँ चला जाए, कोई दिक्कत नहीं है, होता भी है। देखो लोन पेयर सिंगल डबल दिख रहा है मेरे को, तो मतलब इस तरह से तो अपन ऐसा बोल सकते हैं कि ये तो ऐसा हो जाएगा, कैसा हो जाएगा, यहाँ डबल बॉन्ड हो जाएगा, यहाँ OH आ जाएगा और यहाँ पर एक प्लस चार्ज आ जाएगा, राइट। फिर उसके बाद यहाँ पर तुम्हारे पास एक लोन पेयर और माइनस चार्ज दिखेगा। फिर ये लोन पेयर जो है यहाँ से यहाँ ट्रांसफर होगा और ये यहाँ से यहाँ ट्रांसफर हो जाएगा। तो जैसे ऐसा होगा तो आपको फिर कुछ ऐसा दिखेगा कि ये ऐसा बन गया डबल बॉन्ड, यहाँ पे OH आ जाएगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड और यहाँ पर लोन पेयर के साथ एक निगेटिव चार्ज लो, मतलब हो गया तुम्हारा पूरा का पूरा स्ट्रक्चर कंप्लीट। तो ये तुम्हारे तीन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हो गए, first, second and third. No further possibility नहीं, और कोई पॉसिबिलिटी नहीं। तो ये तीन हमने बना दिए। सबका यही आया क्या sir, lone pair and pi bond resonate करना है? हाँ बिल्कुल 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 बेटा, सबका यही आया जो मेरा आया। तो ये क्वेश्चन नंबर वन था आपका। अब इसका रेजोनेंस हाइब्रिड बनाना है, बिल्कुल बनाना है। तो रेजोनेंस हाइब्रिड कैसे बनाएंगे, तो रेजोनेंस हाइब्रिड जैसे बनाते हैं वैसे बनाएंगे। रेजोनेंस हाइब्रिड कैसे बनाएंगे, जैसे बनाते हैं वैसे ही बनाएंगे, है ना। तो रेजोनेंस हाइब्रिड बना लेंगे आराम से। अब यहाँ पर अगर अपन देखें तो रेजोनेंस हाइब्रिड में अपन आराम से इसको ऐसे बना सकते हैं, OH और फिर हर जगह आ जाएगा तुम्हारा पाई बॉन्ड, राइट, ये ऐसा हो गया। चाहो तो यहाँ पर प्लस और जहां जहां पे माइनस आया है, यहाँ पे माइनस आया तो यहाँ डेल्टा माइनस और यहाँ है तो डेल्टा माइनस। और याद रखना ये प्लस और ये दोनों माइनस क्या होंगे, इक्वल होंगे, because there is no net charge development in resonance. याद रखना बच्चों, नेट चार्ज डेवलपमेंट नहीं होता है। अगर चार्ज है तो वही चार्ज रहेगा। अगर मान लो प्लस वन था पहले स्ट्रक्चर में तो सबको मिला के भी प्लस वन ही रहेगा, और अगर मान लो प्लस टू था पहले वाले में तो सबको मिला के भी प्लस टू ही रहेगा, मतलब सारे स्ट्रक्चर में प्लस टू ही रहेगा। ऐसा नहीं होगा कि प्लस वन से तुमने स्टार्ट करा और बीच में कहीं प्लस थ्री हो गया, ऐसा नहीं होगा, या प्लस टू हो गया, नहीं, नेट चार्ज सिमिलर रहता है। सर ऑपोजिट भी तो कर सकते हैं लेफ्ट टू राइट, बिल्कुल भाई साहब, मैं तो तुमको क्या बोला ना, अगर मान लो तुमने ऐसा किया तो क्या करोगे, देखो चलो करके देख लेते हैं ना, अगर आप करोगे तो क्या कर सकते हो, सब कुछ सोचने के लिए आप फ्री हो। देखो ये यहाँ से यहाँ लाए, ठीक है, तो ये यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो गया। अब तुम ही बताओ ये नेगेटिव और यहाँ भी लोन पेयर, बताओ रिपल्सन कितना हाई हो जाएगा, सोचो रिपल्सन बहुत हाई हो जाएगा ना, ये रिपल्सन बहुत हाई हो जाएगा। तो ऐसा काम कर पाएंगे क्या हम? ऐसा काम नहीं कर पाएंगे। और इसीलिए इसी चीज को अवॉइड करने के लिए हम लोग एक नया टर्म डिफाइन करते हैं, that is type of group. ये जो OH होता है this is plus M group. अब आगे मैं आपको बताऊंगा क्या होता है प्लस एम या प्लस आर ग्रुप बोलते हैं इसको। तो ये हमेशा इलेक्ट्रॉन देने का काम करते हैं, बात समझ में आ रही है? तो इस कारण से अगर आपने ऐसा किया तो क्या होगा, यहाँ माइनस चार्ज आ जाएगा और ये माइनस और ये इलेक्ट्रॉन आपस में हेवी रिपल्सन शो करेगा, इसलिए ये वाला तरीका हम अडॉप्ट नहीं कर सकते। इसलिए बाद में इसको to have less confusion what we have done, तो we have decided, I mean this chemistry have decided कि यार इस OH को ना आज से प्लस एम ग्रुप के नाम से हम जानेंगे। तो प्लस एम ग्रुप वो होते हैं जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं इन रेजोनेंस, ठीक है बेटा। सर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट भी सेम रहेगा, यस डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट भी सेम रहेगा, ठीक है, लेकिन resonating structures are not isomers, इस बात का ध्यान रखना। Resonating structures are not isomers. Resonating structures में नंबर ऑफ डीबीई सेम रहता है। एक मिनट रुक जाओ, नंबर ऑफ डीबीई सेम होगा नहीं, जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है, बिल्कुल जरूरी नहीं है। बहुत सारे ऐसे केस हैं जहां पे नंबर ऑफ डीबीई सेम नहीं होगा, ठीक है। नंबर ऑफ डीबीई सेम हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, बहुत सारे ऐसे केस मिल जाएंगे जहां पे नंबर ऑफ डीबीई सेम नहीं है। सर कोई केस का एग्जांपल दे दो। हाँ तुम ले लो ना कोई सा भी एग्जांपल, अभी बहुत सारे एग्जांपल आने वाले हैं ऐसे तो, ये एक एग्जांपल मैं सामने तुमको दे देता हूँ।
जैसे इसी में तुम देखो यहाँ पे तो दो डबल बॉन्ड दिख रहा है, ठीक है, लेकिन एक एग्जांपल मैंने अभी लिया हुआ है, आगे है वो, तुम देखो ना ये एग्जांपल देखो, ये एग्जांपल, तो तुम जैसे रेजोनेंस करोगे, ये यहाँ से यहाँ शिफ्ट करोगे, यहाँ से यहाँ जाएगा, तो तुम्हारा क्या हो जाएगा, ये ऐसा बन जाएगा। अब यहाँ देखो, ये आगे तुम्हारा माइनस चार्ज लोन पेयर, और यहाँ आ जाएगा डबल, यहाँ आ जाएगा डबल, और इस जगह पे आएगा प्लस चार्ज। अब तुम बताओ इस मॉलिक्यूल में डीबी कितना है, तो इस मॉलिक्यूल का डीबी तीन है, और इस मॉलिक्यूल का डीबी कितना है, तो डीबी इसका दो है। सेम है क्या? नहीं, सेम नहीं है। इसलिए मॉलिक्यूल में नेट चार्ज डेवलपमेंट नहीं होगा, लेकिन डीबी सेम हो सकता है, हो नहीं भी सकता है। ऐसे यहाँ देखो, यहाँ पर सब में डीबी दो है, यहाँ भी दो, यहाँ भी दो, यहाँ भी दो, तो इसमें डीबी सेम है, बट यहाँ डीबी सेम नहीं रहा, लेकिन नेट चार्ज डेवलपमेंट नहीं हुआ है। सर कैसे? यहाँ भी प्लस माइनस जीरो और यहाँ पे तो न्यूट्रल दिख ही रहा है, तो मतलब नेट चार्ज कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ। ठीक है बेटा अथर्व, तो डीबी मे और may not become, may not, may और may not be zero, I mean may not, may और may not be same in resonating structures, लेकिन there won't be any net charge development and there won't be, uh, you know dislocation of atom. दो बात आपको हमेशा फर्मली बिलीव करना है, ठीक है। चलिए, हाँ जी, तो इसका हो गया पहला, तो मतलब ये वाला नहीं करेंगे, ठीक है बेटा। कौन क्वेश्चन पूछ रहा था ये वाला? सागर, समझ में आ गया बेटा, ये काम नहीं करेंगे आप। चलिए अब अगला करते हैं। धीरे धीरे करके देखो, धीरे धीरे करके बहुत सारे स्ट्रक्चर ड्रॉ करके आप खुद ही प्रो हो जाओगे, डोंट वरी। दूसरा स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं, खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। ऑल्दो मैं अभी अभी तक स्टेबिलिटी ऑफ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर पढ़ाया नहीं हूँ, तो स्टेबिलिटी पढ़ाने के बाद आप और प्रो हो जाओगे, मतलब आपको समझ में आने लगेगा कि ये क्यों नहीं कर सकते, ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन है, तो इसमें क्या होगा, तो ये वाला बॉन्ड यहाँ से यहाँ शिफ्ट होगा, तो पहला तुम्हारा ऐसा बन जाएगा, ये तुम्हारा डबल बॉन्ड यहाँ आ जाएगा, डबल बॉन्ड यहाँ आएगा, प्लस चार्ज यहाँ आएगा। फिर क्या होगा, ये डबल बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा तो तुम्हारा ऐसा हो जाएगा, ऐसा डबल बॉन्ड आ जाएगा, फिर उसके बाद ऐसा डबल बॉन्ड आ जाएगा और यहाँ पे प्लस चार्ज आ जाएगा। अब देखो पहला और तीसरा स्ट्रक्चर सेम है, लेकिन दूसरा सेम नहीं है, राइट। ये ध्यान रखना यहाँ पर पहला और तीसरा सेम है, वेयर दूसरा सेम नहीं है। तो यही तीन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हो गए इसके। और जो रेजोनेंस हाइब्रिड होगा वो ऐसा होगा, डबल बॉन्ड हर जगह गया है, बिल्कुल हर जगह गया है, जहां जहां तुम देखोगे हर बॉन्ड पे डबल बॉन्ड करेक्टर आया है, तो वैसे केस में डबल बॉन्ड करेक्टर हर जगह लगा देना है, तो डबल बॉन्ड करेक्टर लग गया। उसके बाद प्लस चार्ज थोड़ा यहाँ पर आया है, प्लस चार्ज थोड़ा यहाँ पर आया है और प्लस चार्ज थोड़ा यहाँ पे आया है। और याद रखना इन तीनों प्लस का sum, delta plus plus delta plus plus delta plus must be equal to total plus, मतलब नेट चार्ज डेवलपमेंट नहीं होगा। तो या तो तुम ऐसे बना दो या फिर इसको ऐसे बना सकते हो, दोनों रेजोनेंस हाइब्रिड सही है, ऐसे बना दिया और एक नेट चार्ज प्लस ऊपर पर डाल दिया। प्लस चार्ज जितना था मॉलिक्यूल में शुरुआत से उतना ही अभी भी बना हुआ है। कोई दिक्कत है बेटा?
सबको समझ में आ गया ये वाला? एकदम सिंपल है, तो लिख लो चाहो तो कहीं नोट करके, no net charge development during resonance. चलो तीसरा क्वेश्चन आ गया, question number I mean third number, और इसमें वहीं पे लिख लो कि डीबी मे और may not be same, DB may और मे not be same. चलिए ये वाला क्वेश्चन अगला वाला है, ये आ गया तुम्हारा एक अगला क्वेश्चन। तो इसमें क्या करेंगे सबसे पहले, तो सबसे double bond single bond double bond का कॉन्जुगेशन क्या करेंगे, तो ये यहाँ से यहाँ आएगा, ये यहाँ से यहाँ जाएगा बच्चों, है ना बेटा। तो पहले स्ट्रक्चर में तो ऐसा बन जाएगा आपका, तो ये ऐसा बन जाएगा, और यहाँ पे आ जाएगा तुम्हारे क्या लोन पेयर, और क्या आएगा एक नेगेटिव चार्ज। उसके बाद इस जगह पे आ जाएगा डबल बॉन्ड, यहाँ आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज और यहाँ आ जाएगा डबल बॉन्ड। अब मुझे क्या दिख रहा है फिर से, तो मुझे दिख रहा है फिर से यहाँ पे double bond single bond positive charge, तो ये यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। तो इस तरह से क्या होगा, इस तरह से तुम्हारा ये स्ट्रक्चर ऐसा बन जाएगा। अब ये सारे स्ट्रक्चर जितने भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं, ये सब में से कोई भी इक्विवेलेंट नहीं है, कोई भी सिमिलर नहीं है, सब अलग अलग हैं। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये दोनों सिमिलर थे, यहाँ पे ये दोनों सिमिलर थे, ये और फर्स्ट और सेकंड, ये और ये सिमिलर थे, लेकिन यहाँ पर कोई सा भी सिमिलर नहीं है, सब डिफरेंट है। देखो ये बिल्कुल भी चार्ज के बिना था, इसमें दो चार्ज आ गए, ऑल्दो नेट चार्ज अभी भी क्या है, जीरो है, क्योंकि नेट चार्ज डेवलपमेंट नहीं होता। अब जब ये यहाँ से यहाँ शिफ्ट होगा तो यहाँ पे आ जाएगा ये और यहाँ आ जाएगा प्लस चार्ज। तो आप देखोगे तो पहले स्ट्रक्चर में अगर आप देखोगे, पहले स्ट्रक्चर के अंदर, और डबल बॉन्ड यहाँ भी है, तो पहले स्ट्रक्चर के अंदर डीबी तीन है, वेयर दूसरे और तीसरे में डीबी दो है, और दूसरा और तीसरा स्ट्रक्चर सेम नहीं है, बिकॉज यहाँ पे separation between plus and minus is less, whereas here separation between plus and minus is more. तो दिस स्ट्रक्चर जो है, ये स्ट्रक्चर जो है ये मोर स्टेबल है और ये स्ट्रक्चर जो है लेस स्टेबल है। सर कैसे पता चला आपको? तो बेटा वो रूल हम आगे बताएंगे आपको कैसे डिसाइड करते हैं स्टेबिलिटी, लेकिन अभी के लिए समझ लो कि ये तीनों स्ट्रक्चर सेम नहीं है। इन तीनों में सबसे स्टेबल कौन सा है? तो इन तीनों में सबसे स्टेबल है पहला वाला, इसमें चार्ज नहीं है, वो सबसे स्टेबल है। इसमें सबसे कम स्टेबल कौन सा है? तो सबसे कम स्टेबल है तीसरा वाला, और बीच वाला क्या है, मिडिल स्टेबल। सर कैसे डिसाइड कर पा रहे हैं आप? तो बेटा डिसाइड करने का तरीका होता है, वो हम आपको सिखाएंगे आगे रूल के अंदर, how to decide the stability of resonating structure. बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है, बहुत सारे उसके अंदर करेंगे वो, वो टॉपिक आएगा स्टेबिलिटी ऑफ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इसके बाद। तो यहाँ पर अपन इसको अगर स्ट्रक्चर ड्रॉ करना चाहें इसका, तो अपन इसको ऐसे करके ड्रॉ कर सकते हैं। क्योंकि there is no net charge, तो नेट चार्ज बनाने की कोई जरूरत नहीं है। हो गया तुम्हारा, हो गया, यही तुम्हारा क्या है, रेजोनेंस हाइब्रिड है। जल्दी कॉपी करो। तीन स्ट्रक्चर हमने बना दिए यहाँ पर, तीन क्वेश्चन का आंसर हो चुका है, पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया। अब आते हैं चौथे वाले पे। तो चौथे वाले पे तो क्या दिख रहा है मेरे को, तो एक बेंजॉइड रिंग है, उसके ऊपर एक ऑक्साइड आयन दिख रहा है मेरे को।
तो ये दिख रहा है मेरे को ओ माइनस दिख रहा है, बेसिकली ऑक्साइड नहीं, ओ माइनस आयन दिख रहा है। तो क्या करें इस पे, तो बहुत सिंपल है, क्या करेंगे इसका, देखो यहाँ पर ध्यान से, ये वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ शिफ्ट होगा और ये वाला यहाँ से यहाँ चला जाएगा। सर ये वापस उधर क्यों नहीं गया? बेटा मैंने अभी जस्ट बोला अगर मैं उधर की तरफ लेके जाऊंगा तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन बहुत हाई होगा, इस कारण से वो नहीं कर सकते। और ये भी बहुत अच्छा प्लस एम ग्रुप है बच्चों, ये भी बहुत अच्छा प्लस एम ग्रुप है। सर कैसे डिसाइड करते हो प्लस और प्लस एम कैसे होता है? तो बेटा वो आगे पढ़ेंगे हम लोग, प्लस एम माइनस एम दो ग्रुप होंगे, करेंगे उसके ऊपर बात मेसोमेरिक इफेक्ट के अंदर। बट मेसोमेरिक इफेक्ट को समझने के लिए आपको रेजोनेंस आना चाहिए, तो इस कारण से रेजोनेंस पहले पढ़ा रहा हूँ, फिर मेसोमेरिक इफेक्ट समझाऊंगा। तो इसके अंदर क्या होगा, तो यहाँ पे आ जाएगा डबल बॉन्ड, यहाँ आ जाएगा ओ, और अब इसके पास कोई चार्ज नहीं होगा। फिर यहाँ पे आएगा निगेटिव चार्ज और यहाँ पे आएगा इलेक्ट्रॉन, डबल बॉन्ड और डबल बॉन्ड। अब क्या करेंगे बच्चों, तो अब कुछ नहीं है, बहुत ही सिंपल है, यहाँ से इसको इलेक्ट्रॉन को यहाँ से यहाँ कर देंगे और ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ शिफ्ट कर देंगे, राइट। तो यहाँ पर क्या होने वाला है, तो यहाँ पर आपको दिखेगा कुछ ऐसा कि यहाँ पर आ गया तुम्हारा डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ आ जाएगा डबल, यहाँ आ जाएगा डबल और यहाँ आ जाएगा माइनस चार्ज। फिर क्या होगा, तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ शिफ्ट होगा, ये इलेक्ट्रॉन इसके कार्बन के ऊपर आ जाएगा। तो यहाँ से जो स्ट्रक्चर बनेगा कुछ ऐसा बनेगा कि हम फिर से ऐसा बना लेंगे यहाँ पर कि यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ आ जाएगा इलेक्ट्रॉन और माइनस चार्ज। फिर क्या होगा, ये यहाँ से यहाँ शिफ्ट होगा और ये यहाँ से वापस यहाँ चला जाएगा। तो मतलब जहां से आया था वहीं पहुंच गया माइनस चार्ज, बिल्कुल। लेकिन जहां पे डबल बॉन्ड नहीं था वहां डबल बॉन्ड आ गया, और जहां डबल बॉन्ड था वहां से डबल बॉन्ड गायब हो गया। अगर आप देखोगे नेट स्ट्रक्चर में, देखो यहाँ पर जहां डबल बॉन्ड नहीं था, यहाँ नहीं था, यहाँ नहीं था, यहाँ नहीं था, अब उसी जगह पे मुझे डबल बॉन्ड दिख रहा है और माइनस चार्ज जहां था वहीं पर आपको फिर से वापस आता हुआ दिख रहा है। तो वैसे केस में अगर मैं बोलूंगा इसका रेजोनेंस हाइब्रिड ड्रॉ करके दिखाओ, so they are all resonating structures, they are all resonating structures. इसका रेजोनेंस हाइब्रिड कैसा होगा, तो ऑब्वियसली डबल बॉन्ड हर जगह गया हुआ है, तो मैं डबल बॉन्ड को हर जगह दिखाऊंगा और to cover that I will make a circle, to cover all the bonds I will make a circle. And then क्या करूंगा मैं यहाँ पर, यहाँ पर ऑब्वियसली यहाँ भी डबल बॉन्ड आया हुआ है तो यहाँ भी डबल बॉन्ड डालूंगा, और माइनस चार्ज थोड़ा यहाँ पे आया है, थोड़ा यहाँ पे आ गया था, थोड़ा यहाँ पे आ गया था और थोड़ा यहाँ पे आ गया था। लेकिन याद रखना इन सारे माइनस को अगर जोड़ोगे तो you will get one minus net, क्योंकि आपको पता ही है रेजोनेंस करते दौरान कभी भी चार्ज डेवलपमेंट नहीं होता, नेट चार्ज डेवलपमेंट नहीं होता। सर उन तीनों डेल्टा प्लस को हम इक्वली डिवाइड कर सकते हैं अगर वो सारे स्ट्रक्चर, सुनना ध्यान से, अगर वो सारे स्ट्रक्चर सिमिलर होते तो आप कर सकते हैं, बट ये सारे स्ट्रक्चर सिमिलर नहीं हैं, सारे स्ट्रक्चर सिमिलर नहीं हैं। This structure is different from first and last, This structure is different from first and last, that is why इस स्ट्रक्चर का जो टाइम ऑफ रिटेंशन होगा इन स्ट्रक्चर से अलग होगा। तो इस कारण से इस जगह पे प्लस चार्ज इक्वली इस जगह और इस जगह के नहीं होगा। इस कारण से आप plus one by three, plus one by three, plus one by three नहीं कर सकते। लेकिन अगर मान लो मैं ऐसे स्ट्रक्चर की बात करूं जहां पर इक्विवेलेंट स्ट्रक्चर बनते हों, मतलब जहां पर जैसा पहला वैसा ही दूसरा, जैसे फॉर एग्जांपल ये वाला क्वेश्चन देख लो आप, ये वाला क्वेश्चन देख लो, ये स्ट्रक्चर ये स्ट्रक्चर सेम है, तो इस कारण से आधा इलेक्ट्रॉन अगर रेडिकल यहाँ है तो आधा रेडिकल यहाँ है, कुछ ऐसा लगेगा आपको देख के, ऐसा होगा भी। वैसे ही अगर मान लो यहाँ पर देखो, यहाँ पर दोनों स्ट्रक्चर क्या हैं, इक्विवेलेंट हैं इस वाले में, यहाँ पर दोनों स्ट्रक्चर इक्विवेलेंट हैं, तो मैं बोलूंगा माइनस हाफ यहाँ है तो माइनस हाफ यहाँ है, बिकॉज ये दोनों स्ट्रक्चर सेम है। जितने टाइम तक ये मिलेगा सोल्यूशन में उतने ही टाइम तक ये भी मिलेगा, बिकॉज इनकी स्टेबिलिटी बराबर है। तो इस कारण से मैं यहाँ पे प्लस हाफ और माइनस हाफ माइनस हाफ कर सकता हूँ, लेकिन मैं उधर माइनस हाफ या माइनस वन बाई थ्री या प्लस वन बाई थ्री नहीं कर सकता, जस्ट बिकॉज ये दोनों है, ये तीनों स्ट्रक्चर सिमिलर नहीं है, ये डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हैं। क्लियर है अग्रिम? अग्रिम क्लियर है बेटा? ठीक है, चलो तो ये बन गया आपका resonance hybrid. This is your called resonance hybrid. और ये वाला ग्रुप भी प्लस एम है, इसलिए इलेक्ट्रॉन हम डोनेट कर रहे हैं। कुछ बच्चा अगर गलती से लेट सपोज मूवमेंट उल्टा कर दिया, मूवमेंट उल्टा का मतलब क्या होता है सर? मतलब ये कि इलेक्ट्रॉन ऐसे आना था अंदर की तरफ और गलती से आपने ऊपर भेज दिया, क्यों? डबल सिंगल डबल देख के, तो बेटा ये बिल्कुल ब्लंडर हो जाएगा, क्योंकि ये प्लस एम ग्रुप है, ये रिंग को इलेक्ट्रॉन देगा, ये लगे हुए स्पीसीज को इलेक्ट्रॉन देगा, ना कि उससे इलेक्ट्रॉन लेगा। अगर आप ऐसा कर रहे हो मतलब आप इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल रहे, बट ये नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन आने वाले इलेक्ट्रॉन को रिपेल करेंगे और जो पॉसिबल नहीं है, तो इस कारण से हमें रिपल्सन स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, बहुत घट जाएगी, तो इसलिए ये पॉसिबल नहीं है। ध्यान रखना इसका, लिख लो चाहो तो कहीं पे। ये opposite is not possible because electronic repulsion will be very high, so stability will go very down. And also this oxygen minus is क्या, oxygen minus is plus M group which has tendency to donate electron, right, not accept electron. अब प्लस एम माइनस एम क्या होता है वो हम लोग करेंगे आगे। चलिए, तो ये वाला भी कॉपी हो गया होगा आपका, आई होप। अब अगला क्वेश्चन है ये वाला, ध्यान देना बेटा, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, पांचवा नंबर, इसको बोलते हैं पिरिडीन, बता रखा है आपको कॉमन नेम के अंदर। तो पांचवें नंबर क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पर ले रहे हैं अभी पिरिडीन को। तो पिरिडीन में क्या होता है सब यहाँ ध्यान देंगे, इसमें कुछ नहीं है, मतलब एक चीज बस बतानी है आपको, वही बताने की कोशिश कर रहा हूँ, समझना ध्यान से बेटा। अगर पिरिडीन में तुम देखोगे तो एक ही समय पे लोन पेयर भी दिख रहा है और डबल बॉन्ड भी दिख रहा है। समझना ध्यान से बेटा, very very important. Lone pair भी दिख रहा है, डबल बॉन्ड भी दिख रहा है, और कॉन्जुगेशन में लोन पेयर भी है और डबल बॉन्ड भी है। सर कैसे? Double bond, single bond, double bond, lone pair, single bond, double bond. अब क्वेश्चन आता है सर किसको लेके जाएं रेजोनेंस में? Very important. आधी जनता तो बोलती है सर किसी को भी लेके चले जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता, जिसको लेके जाना है। अगर इसको लेके जाओगे तो पाई बॉन्ड को मत लेके जाना, पाई बॉन्ड को लेके जाओगे तो इसको लेके मत जाना। आपको क्या लगता है, क्या किसी को लेके जा सकते हैं? कोई एक जो मन करे वो लेके जा सकते हैं, या हमें एक स्पेसिफिक चॉइस रखनी पड़ेगी? जल्दी बताओ बच्चों, क्या हम किसी को भी रैंडम लेके जा सकते हैं या फिर हमें स्पेसिफिक चॉइस रखनी पड़ेगी between lone pair and pi bond? अगर हमने यहां से इस लोन पेयर को क्या कर दिया, यहां से यहां भेज दिया, तो उस केस में क्या होगा? उस केस में आपके पास यहां पर कुछ ऐसा हो जाएगा कि यहाँ पर नाइट्रोजन जो है ये डबल बॉन्ड बना लेगा यहाँ पर, और पहले से डबल बॉन्ड है ही, एक प्लस चार्ज भी दिख रहा है। तो बेसिकली देखो बेटा क्या था, पहले ये चूंकि sp, देखो अभी अगर देखोगे यहाँ पे लोन पेयर को, तो लोन पेयर यहाँ पर कुछ इस तरह से है, इस तरह से है, और यहाँ पर नाइट्रोजन sp2 है, और sp2 fulfil भी हो रहा है, ट्रायंगुलर ज्योमेट्री मेरे को दिख भी रही है, कोई दिक्कत नहीं है, ये ट्रायंगुलर ज्योमेट्री है, ये ट्रायंगुलर ज्योमेट्री मेरे को दिख भी रही है। लेकिन अगर हमने लोन पेयर को ले लिया रेजोनेंस में, तो फिर ये नाइट्रोजन बन जाएगा sp, और जब नाइट्रोजन बन जाएगा sp तो एंगल शुड बी 180, बट यहाँ पर एंगल 180 नहीं है, जब तक साइकिल है तब तक एंगल 180 नहीं होगा। तो अगर एंगल 180 नहीं होगा तो एंगल स्ट्रेन बहुत बढ़ जाएगा, और इस कारण से स्टेबिलिटी की क्या हो जाएगी, ऐसी की तैसी। तो इसलिए हम लोग लोन पेयर को नहीं लेके जाएंगे। आ रही है बात समझ में? अगर हम लोन पेयर को लेके गए तो बहुत बवंडर मच जाएगा, तो इस कारण से हम ये काम नहीं करेंगे। हम किसको लेके जाएंगे, पाई बॉन्ड को लेके जाएंगे। तो लिख लो, if we take lone pair into resonance then angle strain will become very high and due to which it won't be possible to sustain a cyclic structure. चलिए, तो पिरिडीन अपना स्ट्रक्चर चेंज कर लेगा, फिर बाकी तो आपको पता ही है कैसे रेजोनेंस करना है। Double single double single double single double single का कॉन्जुगेशन बन रहा है, आराम से कॉन्जुगेशन करते जाओ, रेजोनेंस होता जाएगा। ठीक है, ठीक है। अब अगले केस पे आते हैं। अगले केस पे क्या है हमारे पास? अगला केस ये है, बहुत ही सिंपल है, यहीं पे कर देता हूँ। इसके अंदर तो कुछ भी नहीं है, यहाँ से यहाँ चले जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा प्लस, यहाँ आ जाएगा डबल बॉन्ड, तो चलता रहेगा अपना साइकिल में घूमता रहेगा ये। फिर यहाँ पर देखो आपको यहाँ से यहाँ भेजेंगे, इसको यहाँ से यहाँ भेजेंगे, फिर यहाँ आ जाएगा माइनस, फिर ये यहाँ से यहाँ आएगा और ये यहाँ से यहाँ चला जाएगा, फिर यहाँ आ जाएगा माइनस, चलता रहेगा ऐसे करके, सिंपल है। उसके बाद इस क्वेश्चन में ध्यान देना बच्चों, आप ऐसे मत करना, ये तरीका गलत है, ये तरीका गलत है।
आपको कैसे करना है, आपको उल्टे डायरेक्शन में जाना है। क्यों जाना है उल्टे डायरेक्शन में? अगर आप ऐसे करोगे तो कार्बन पे आएगा माइनस, ऑक्सीजन पे आएगा प्लस, लेकिन हमें पता है carbon is less electronegative whereas oxygen is more electronegative, तो इस कारण से ऑक्सीजन पे प्लस से बेटर है ऑक्सीजन का माइनस। तो इसलिए कभी भी ये काम मत करना, उल्टा डायरेक्शन में जाना। और उल्टा डायरेक्शन क्या होता है, तो उल्टा डायरेक्शन होता है कि हम इस तरह से नहीं करेंगे, हम कैसे करेंगे, ये तरीका गलत हो गया, हम इसको करेंगे C H two double bond C H single bond C H C ऐसा, ठीक है। हम क्या करेंगे, हम यहाँ से इसको यहाँ लेके जाएंगे और इसको उठा के यहाँ लाएंगे, ताकि कार्बन पे नहीं ऑक्सीजन पे माइनस आए। तो इस तरह से सी एच टू यहाँ पे प्लस बन जाएगा और फिर सी एच आएगा, फिर ऑक्सीजन आएगा और यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा और यहाँ पे माइनस और यहाँ पे एच। ये बेटर चॉइस है देन टू हैव दिस। अगर मैंने ऐसे किया तो क्या होगा, तो सी एच टू यहाँ पे आ जाएगा माइनस, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड, फिर यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे सी एच और यहाँ पे आ जाएगा ऑक्सीजन और यहाँ आ जाएगा प्लस। और ये बहुत ही क्या होगा, अनस्टेबल हो जाएगा, बिकॉज हमें पता है कि कार्बन जो है वो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ऑक्सीजन जो है वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो we will always prefer to place negative charge over more electronegative element, right, if we have any choice. Sir तो यहाँ पे आपने क्यों नहीं किया ऐसा, कहाँ पे भैया आपने यहाँ पे तो ऐसा नहीं किया, कौन से केस में, तो इस वाले केस में तो आपने उल्टा कर दिया था, इस वाले में सर देखो आपने ऑक्सीजन का माइनस गायब कर दिया। तो बेटा यहाँ पे चॉइस नहीं है मेरे पास, इस कारण से मुझे करना पड़ा। अगर चॉइस होगा, सर आपने यहाँ पे तो कार्बन पे माइनस ले आए हो, ऑक्सीजन का माइनस गायब कर दिए हो, आप अभी बोल रहे हो कार्बन पे माइनस नहीं लाना ऑक्सीजन पे लाना, तो बेटा यहाँ मेरे पास चॉइस नहीं है, ये तो प्लस एम ग्रुप है, चॉइस नहीं है मेरे पास। लेकिन यहाँ पे चूंकि चॉइस था मेरे पास, इस कारण से मैंने चॉइस के साथ काम किया। और चॉइस क्या है, either minus over the more electronegative और लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो I will always go with more electronegative. ठीक है बेटा, लास्ट क्वेश्चन तो बहुत ही आसान है, कुछ नहीं है, यहाँ से यहाँ लेके जाएंगे, यहाँ प्लस आ जाएगा और यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा, बहुत सिंपल। क्या सबको क्लियर है ये वाला, सबको क्लियर है? चलिए बढ़िया, तो आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं।